Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो आज की क्लास है केंद्रीय विद्यालय संगठन 2023 के लिए current affairs and static GK, जिसमें हम पढ़ेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट और देखेंगे कुछ बहुत ही एग्जाम में आने वाले मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चन। तो आपको हर सवाल के लिए केवल मैं पाँच सेकेंड दूंगा और आपको उन सवालों के उत्तर देना है। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो चलिए, ये रहा पहला क्वेश्चन आपके सामने। केंद्र सरकार ने दिल्ली के मुगल गार्डन का नाम बदल करके क्या रख दिया गया, बताइए। ओके, तो इसका आंसर क्या है, देखिए क्या पूछा गया है। केंद्र सरकार ने दिल्ली के किस गार्डन का जो नाम है बदल करके रख दिया है, तो इसका सही आंसर है अमृत गार्डन। तो करेक्ट आंसर इसका अमृत उद्यान, मतलब जो मुगल गार्डन था उसका नाम बदल करके क्या कर दिया गया है, अमृत उद्यान कर दिया गया है। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। ये देखिए, पढ़िए, कह रहा है कि किसे अखिल भारतीय के रत्न और आभूषण घरेलू परिषद के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है, बताइए। संयम मेहरा, संजय अरोड़ा, अरुण कुमार, आशुतोष वर्मा। तो इसका करेक्ट आंसर है संयम मेहरा। इसका करेक्ट आंसर क्या मिलना आपको, संयम मेहरा। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? आपको बताना है कि विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब हुआ करता है। ओके, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होता है? इसका करेक्ट आंसर हुआ करता है दो दिसंबर। एक दिसंबर को होता है नेशनल एड्स दिवस, ओके, और इंटरनेशनल एड्स दिवस, और दो दिसंबर को क्या हुआ करता है, विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस। चलिए अगला सवाल देखिए। यस, बताना है कि 26 जनवरी 2023 को भारत ने कौन सा गणतंत्र दिवस मनाया है। 26 जनवरी 2023 को भारत ने कौन सा गणतंत्र दिवस मनाया है? तो करेक्ट आंसर इसका क्या है, चौहत्तरवां गणतंत्र दिवस। चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल कह रहा है कि सुखोई लड़ाकू विमान उड़ाने वाली भारत की पहली महिला पायलट कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है अवनी चतुर्वेदी, जो कि रीवा से हैं। ओके, अवनी चतुर्वेदी जो है कहाँ से हैं ये पूछा भी जा सकता है, ये हमारे मध्य प्रदेश रीवा से हैं। चलिए अभी अभी मैंने इसके बारे में जानकारी दे दी कि विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है। तो वर्ल्ड एड्स डे है ना, इंडियन एड्स डे कुछ नहीं होता है, वर्ल्ड एड्स डे होता है। ये कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका एक दिसंबर को, ठीक है ना, एक दिसंबर को ये मनाया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, सातवां नंबर क्वेश्चन, किस राज्य में मतदान प्रतिशत नब्बे परसेंट से अधिक कराने के लिए चुनाव आयोग ने मिशन 929 लॉन्च किया है? ओके, 929 किस राज्य ने लॉन्च किया है? चलिए बताइए। नागालैंड, उत्तराखंड, असम, त्रिपुरा। ओके, नागालैंड, असम, नागालैंड, उत्तराखंड, असम और त्रिपुरा, इन चारों में से कौन सा राज्य है? जल्दी आंसर बताइए। ओके, इसका करेक्ट आंसर है त्रिपुरा। इसका करेक्ट आंसर क्या है? त्रिपुरा।
देखिए, जब भी आप कुछ पढ़ते हैं ऐसा जीके वगैरह, क्योंकि ये भूलने वाली चीज़ होती है। अब जैसे ये CRENT AFFAIRS का क्वेश्चन है कि अभी अभी किस राज्य ने मतदान प्रतिशत में 90% से अधिक होने के लिए जो है मिशन 929 लॉन्च किया है। तो अभी ये, ये क्योंकि CRENT AFFAIRS है, ये अभी के लिए वैलिड है, तो इनके लिए कुछ शॉर्ट ट्रिक वगैरह ऐसी आप खुद से बना लिया करिए कि जो आपको याद रहे। ओके, जो आपको याद रहे। अभी जैसे कुछ क्वेश्चंस आएंगे तो मैं आपको बताऊंगा। जैसे अभी आपको ये क्वेश्चन आया था इसके पहले, <clears throat> यस, संयम मेहरा वाला जो क्वेश्चन आया था, ओके, ये देखिए। तो जैसे मैं पर्टिकुलरली इस क्वेश्चन की बात करूं तो अब हमें पता है कि पढ़ाई लिखाई में संयम की बहुत ज़रूरत होती है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका आंसर है संयम मेहरा। ओके, तो संयम वर्ड से याद रहेगा कि भाई संयम बना के चलना पड़ता है, तो इसलिए संयम मेहरा। तो थोड़े थोड़े से ये आप ट्रिक्स वगैरह खुद ही डेवलप कर सकते हैं, इसमें कोई वो वाली बात नहीं है। तो हम लोग कहाँ तक आ गए थे? हम लोगों ने आ गए थे त्रिपुरा में मतदान जो किया जाना मिशन 929। तो इसको याद कर सकते हैं कि 929 में 3 वर्ड है और त्रिपुरा, ओके, इसमें भी कितने वर्ड हैं? 3 वर्ड है। तो 3 से 3 मिल गया। तो मिशन 929 कहाँ की सरकार ने लॉन्च किया है? त्रिपुरा की सरकार ने लॉन्च किया है। चलिए अब आइए बताना है आपको कि जो एनएसए है ना, किसे उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जो है, ओके, डिप्टी एनएसए है ना, एनएसए तो जानते हो, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र। आपको बताना है कि कौन बने हैं इसमें एनएसए। ओके, तो ये साहब बने हैं, शायद इसका आप नाम जानते हो, बताइए एक मिनट के लिए कौन बने हैं राष्ट्रीय उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है। ओके, तो इनका करेक्ट आंसर देखिए, इनका करेक्ट आंसर है पंकज कुमार सिंह। कौन है ये? Pankaj Kumar Singh. Okay done. चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। अगला सवाल है, राष्ट्रीय पिछड़ा दिवस कब मनाया जाता है? ओके, आपको बताना है कि नेशनल बैकवर्ड डे कब मनाया जाता है? 28 जनवरी, 29 जनवरी, 30 जनवरी, 31 जनवरी। ओके, सोचिए एक मिनट के लिए, बताइए इसका जवाब कौन सा है। ओके, करेक्ट आंसर है राष्ट्रीय पिछड़ा दिवस मनाया जाता है 31 जनवरी को। ओके, थर्टी, थर्टी फर्स्ट जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय पिछड़ा दिवस। और इसके पहले 30 जनवरी आप जानते हैं कि महात्मा गांधी की डेथ कर दी गई थी। उसके बाद ओके, ये क्या कहते हैं, इसे हम बोलते हैं शायद शहीदी दिवस या बलिदान दिवस। ओके, सॉरी सॉरी, इसे बोलते हैं बलिदान दिवस। और इसके बाद जो ये होता है इसे हम क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं राष्ट्रीय पिछड़ा, पिछड़ा दिवस। ओके, तो ये कब मनाया जाता है? 31, और ये कब मनाया जाता है? जनवरी में। ओके, 31 जनवरी को ये राष्ट्रीय पिछड़ा दिवस मनाया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
अगला क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस 2023 को किस देश के चीफ गेस्ट के लिए चुना गया था? मतलब कौन से, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है ये कि 2023 में जो गणतंत्र दिवस हुआ है इसमें कौन से, कहाँ के राष्ट्रपति आए थे? ओके, तो इसके जो राष्ट्रपति आए थे इजिप्ट आए थे। ओके, मिस्र यानी इजिप्ट के राष्ट्रपति आए थे और इनकी मिस इजिप्ट की राजधानी का नाम क्या है? कायरो। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। किस राज्य में इमू इनू इरतपा महोत्सव मनाया जाता है? इमू इनू इरतपा, नागालैंड, केरल, मणिपुर और तेलंगाना। तो देखिए कहाँ मनाया जाता है, ये कहाँ के लोग दिख रहे हैं? ये मणिपुर के दिख रहे हैं। तो इमू इनू, ओके, इमू इनू, तो ये तो कहाँ पर मनाया जाता है? ये मणिपुर में मनाया जाता है। अब इसकी थोड़ी सी आप खुद से कोशिश करिए कि इमू इनू से, इमू इनू इरतपा से आपको जो है यहाँ पर कोई ट्रिक मिल जाए जो कि मणिपुर को सपोर्ट करे। ओके, तो ऐसे ट्रिक मिल रही है। देखिए यहाँ पे I am है और है ना, और I am I M N है। देखिए ट्रिक कैसे बनेगी इसकी, E for I, M for I, okay, और इसके बाद एन भी है। ओके, तो देखिए M A N I, okay, money में तीनों वर्ड इस्तेमाल हो चुके हैं। तो आप याद रख सकते हैं कि मणिपुर जो है इमू इनू जो नृत्य है यहाँ पे, इमू इनू इरतपा जो है महोत्सव जो मनाया जाता है ये मणिपुर में मनाया जा सकता है। तो ऐसे छोटे छोटे ट्रिक्स वगैरह आप खुद से बनाइए जिससे कि आपको ये फ़ायदा करे। चलिए अगला है, देखिए वर्ल्ड मृदा दिवस कब मनाया जाता था? तो अभी मैंने दो दिसंबर को आपको बता दिया था क्या मनाया जाता था, world computer literacy day. Okay, world computer literacy day. Okay, इसके बाद आपको बताना है कि सॉइल, वर्ल्ड सॉइल डे कब मनाया जाता है। तो करेक्ट इसका आंसर याद रखिए पाँच दिसंबर। ओके, पाँच दिसंबर, फाइव दिसंबर को जो है आपको क्या मनाया जाता है, वर्ल्ड सॉइल डे। चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। किस भारतीय शहर में देश की सबसे गहराई पर स्थित मेट्रो स्टेशन बनाया गया है? ऑप्शन है चंडीगढ़, पुणे, चेन्नई, जयपुर। बताइए कि सबसे गहराई पर, मतलब सबसे जो डीप मेट्रो स्टेशन है कहाँ बनाया गया है? तो करेक्ट आंसर है क्या, पुणे। ओके, <clears throat> तो इसको आप कैसे याद कर सकते हैं, देखो सबसे ज़्यादा डीप, डीप में चार वर्ड होते हैं। ओके, और पुणे में भी कितने वर्ड हैं, चार वर्ड हैं। तो चार वर्ड डीप के, चार वर्ड पुणे के। तो जब भी आप क्वेश्चन देखेंगे ना तो कोई क्लू देखा करो आप, आप जब से पढ़ के जाओगे और घर से कुछ बना के जाओगे, इस तरीके की मेमोरी चेन्स डेवलप करके जाओगे, तो आपने क्या ध्यान दिया, डीप, और डीप में कितने वर्ड है, चार वर्ड, और चार वर्ड किस में है, पुणे में है। तो ये चीज़ें आपको जो है भूलेंगी नहीं, ये आपकी जो चीज़ें होती हैं बहुत मेहनत करती हैं। चलिए <clears throat> चलिए, किसे शूटिंग विश्व कप 23 के प्रशासक यानी एडमिनिस्ट्रेटर के रूप में आपने ए, माना है? बताइए कौन है जिसे शूटिंग एडमिनिस्ट्रेटर के रूप में आपने स्वीकार किया है, वो कौन है? ए के सीकरी, अभिनव बिंद्रा। ओके, <clears throat> बताइए एक बार के लिए। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? ए के सीकरी, ए के सीकरी। ओके, देखिए ये शूटिंग है, एस से शूटिंग और एस से सीकरी, एस से सीकरी, सीकरी इनका सरनेम है। ओके, आपने सुना होगा ना शूटिंग में, शूटिंग किससे होती है? ए के, ए के फोर्टी सेवन, ए के फोर्टी सेवन। तो इनका नाम भी उसी पर बेस है, ए के सीकरी। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल में ही किस मंत्रालय द्वारा प्रज्वला चैलेंज को लॉन्च किया गया? कौन है जो प्रज्वला चैलेंज को लॉन्च किया है? ओके, आपने इसके पहले एक उज्ज्वला योजना सुनी थी, अब प्रज्वला चैलेंज किसने लॉन्च किया है? तो देखिए प्रज्वला चैलेंज जो है उसे लॉन्च किया है ग्रामीण विकास मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल, ग्रामीण विकास मंत्रालय। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखिए भारत ने किस देश में संयुक्त राष्ट्र मिशन में, संयुक्त राष्ट्र मिशन यूएन में है ना, क्या किसको भेजा है? एक शांति सैनिकों की पलटन को तैनात किया है। तो इसके पहले भी भारत ने इस राष्ट्र में शांति सैनिकों को भेजा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा सूडान। सूडान में भारत ने यूएन की तरफ से काफ़ी बार अपनी सेनाएं भेजी हैं। सो करेक्ट आंसर इसका है सूडान। ओ देखिए भाई साहब, अगला क्वेश्चन है, किस देश के उपराष्ट्रपति का भारत के निधन हो गया? तो वैसे भी दिख रहे हैं कि कोई ये अफ्रीकन कंट्री के हैं, उनको देख करके पता किया जा सकता है। तो which country's vice president has passed away during this visit of India? तो ये कहाँ के हैं? ये हैं गाम्बिया के। ओके, इसको कुछ लोग जाम्बिया भी बोलते हैं, बट ये कहाँ के हैं? गाम्बिया के हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। राष्ट्रीय खनिज विकास निगम ने किसको अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? National Mineral Development Corporation has appointed whom as brand ambassador? Mary Kom, Lovlina Borgohain, okay, Laishram Sarita Devi and Nikhat Zareen. तो आप देख पा रहे हैं ये कौन है। ओके, इनकी फ़ोटो भी बनाई है। तो इन्होंने कॉमनवेल्थ गेम में गोल्ड मेडल लाई थी। ये कौन है? ये है निखत जरीन। ओके, ये है निखत जरीन को बनाया है गवर्नमेंट ने। क्या बनाया है? निखत जरीन ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है राष्ट्रीय खनिज विकास निगम में निखत जरीन। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस शहर में जी ट्वेंटी की पहली बैठक का आयोजन किया जाएगा? आपको पता है ना जी ट्वेंटी इंडिया में होने वाली है इस बार, बहुत ही सम्मानित बैठक होती है ये, इसकी कॉन्फ्रेंस होने वाली है। ओके, तो जी ट्वेंटी की बैठक कहाँ पर होने वाली है? चेन्नई, पणजी, पुदुचेरी एंड इंदौर। ना चेन्नई है, ना पणजी है, ना इंदौर है। इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसकी पुदुचेरी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? Human right, human right day कब सेलिब्रेट किया जाता है? छः दिसंबर, सात दिसंबर, आठ दिसंबर, दस दिसंबर। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर है, बहुत ज़्यादा लोगों को पता भी होना चाहिए इसका correct answer. <clears throat> Okay, correct answer इसका क्या है? दस दिसंबर, human rights. Okay, human rights बहुत इंपॉर्टेंट डे है, दस दिवस। चलिए, किस राज्य में पहला समावेशन महोत्सव पर्पल फेस्ट शुरू किया गया है? पहला महोत्सव पर्पल फेस्ट शुरू किया गया है। ओके, तो देखिए मध्य प्रदेश, हरियाणा, Rajasthan and Goa. Okay, purple, purple शब्द जो होता है थोड़ा सा वो किस तरीके का, बैगनी कलर का या गुलाबी कलर का होता है, जो आपको गोवा की याद दिलाता है। तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा? इसका आंसर होगा गोवा। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल है, हाल में ही भारत के उन्यासीवें ग्रैंड मास्टर कौन से बने हैं? ओके, तो इसके जो ग्रैंड मास्टर हैं कौन? Abhimanyu Mishra, Divya Deshmukh, Boda Pratyusha, M Pranesh. Okay, grand master की बात की गई है, ग्रैंड मास्टर। ओके, तो ग्रैंड मास्टर, तो मास्टर में एम आ रहा है तो एम को देख करके लगाइए क्या, एम प्रणेश। ओके, ऑप्शन में थोड़ी सी कहीं ना कहीं क्लू मिल जाती है, तो एम आ रहा है, है ना, ऑप्शन में क्या है देखिए <coughs> मास्टर में एम आ रहा है। ओके, तो इसका क्या है, एम प्रणेश। <coughs> चलिए इसके कहाँ, इसके कहाँ पहले इंडिया स्टैक डेवलपमेंट का सम्मेलन आयोजन किया गया है? ओके, मतलब इसके पहले कहाँ पर बनाया है आपको कौन सा सम्मेलन? First stack India developer conference. Okay, where has the first stack India developer conference organised? तो इसका करेक्ट आंसर बताइए क्या है? इसका करेक्ट आंसर है नई दिल्ली। इसका करेक्ट आंसर है नई दिल्ली। चलिए अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय किसान दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय किसान दिवस कब मनाया जाता है? National farmers day. National farmers day को कब सेलिब्रेट किया जाता है? ओके, नेशनल फार्मर्स डे, तो ये <clears throat> 23 दिसंबर चौधरी चरण सिंह की याद में इसको 23 दिसंबर को मनाया जाता है। ओके, तो करेक्ट आंसर क्या है इसका? 23 दिसंबर। इसका करेक्ट आंसर क्या है? 23 दिसंबर। <clears throat> ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, किस भारतीय शहर में 8 जनवरी से अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव, तो ये तो बहुत ही चर्चाओं में रहा है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, है ना। कौन सा है भाई साहब इसका? अहमदाबाद। ओके, वैसे भी आप जानते हैं गुजरात में पतंगबाजी बहुत ज़्यादा फेमस होती है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? पतंग, अहमदाबाद। अगला देखिए, वार्षिक ऑरेंज फेस्टिवल 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो देखिए ऑरेंज, ऑरेंज, ऑरेंज का फेस्टिवल कहाँ पे ऑरेंज होता है? तो ऑरेंज कहाँ पाए जाते हैं? नागपुर। और नागपुर का वर्ड क्या है? नागालैंड। तो करेक्ट आंसर इसका क्या है? इसका करेक्ट आंसर है नागालैंड। ऑरेंज कहाँ के फेमस है सबसे ज़्यादा? नागपुर के। और नागपुर से क्या बन गया अपना वर्ड? नागालैंड। तो नागालैंड में मनाया जाता है। चलिए अगला है, राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय उपभोक्ता, national consumer rights day celebrated on 21, 22, 23, 24। तो करेक्ट आंसर इसका कितना है? 24 दिसंबर। <clears throat> चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल में ही अहमदाबाद दिल्ली संपर्क क्रांति का नाम बदल करके क्या कर दिया गया है? तो अहमदाबाद से जो दिल्ली चलती है उसका नाम बदल करके क्या कर दिया गया है? गतिमान, जनशताब्दी, अक्षरधाम, दुरंतो एक्सप्रेस। तो चा-, ये चारों ट्रेनें हालांकि चलती तो दिल्ली से ही हैं, परंतु इनका नाम बदल करके किसका नाम बदल दिया गया है? ओके, अहमदाबाद। तो नया नाम रख दिया गया है इस ट्रेन का अक्षरधाम एक्सप्रेस। ओके, अक्षरधाम एक्सप्रेस नाम कर दिया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक बैकिंग ब्रेकिंग बैरियर का विमोचन किया गया है? ब्रेकिंग बैरियर, ब्रेकिंग बैरियर का विमोचन किया गया है। Recently the book breaking barrier written by whom? Okay, so Maghfoor Ahmad Ajazi, Syed Mujtaba Ali, Kaki Madhav Rao and Agha Shahid Ali. तो बताइए किसने इस ब्रेकिंग बैरियर, तो देखिए कहीं से ब्रेकिंग बैरियर का विमोचन किसके द्वारा किया गया है? तो इसका करेक्ट इसका आंसर है काकी माधव राव। इसका आंसर है काकी माधव राव, ब्रेकिंग बैरियर विमोचन का काकी माधव राव। चलिए अगला है कि किस स्पेस एजेंसी ने पृथ्वी के पानी का सर्वेक्षण करने के लिए राष्ट्रीय मिशन स्टोव, ओके यहाँ पर कह रहा है स्टोव, तो यहाँ पर <clears throat> ये जो गलत लिखा है स्टोव नहीं है यहाँ पे, ओके ये इंग्लिश में भी यहाँ पे गलत लिखा हुआ है। तो इसका जो सही नाम है, इसका मिशन का सही नाम है एस डब्ल्यू ओ टी। इसका क्या नाम है सही मिशन का? S W O T. तो इस मिशन की शुरुआत किसने करी है? इस मिशन की शुरुआत करी है <clears throat> बताइए, इसरो ने, स्पेस एक्स ने, नासा ने या जाक्सा ने? तो इसकी करेक्ट आंसर है इसरो। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर, किस भारतीय टेनिस स्टार ने अंतर्राष्ट्रीय टेनिस से संन्यास ले लिया है? ओके तो कौन सी है वो? सानिया मिर्जा ने अंतर्राष्ट्रीय टेनिस से संन्यास ले लिया है। ओके नेक्स्ट देखिए अगला, हाल ही में किस राज्य मंत्री ने दीदीर दीदीर सुरक्षा कवर, तो दीदी से मुझे दीदी याद आ रही है, और दीदी मतलब ममता बनर्जी, और ममता बनर्जी मतलब पश्चिम बंगाल, दीदीर सुरक्षा कवच। ओके तो इसमें क्या है? ममता बनर्जी, पश्चिम बंगाल। अगला है किसके द्वारा लिखित पुस्तक never given an inch fighting for the America, fighter for the America I love, काफ़ी सुर्खियों में रहा। ओके इसको बताना है कि आपको द बुक इसने किसने लिखी है? Mike Pompeo, Stephen King, J K Rowling, Agha Shahid Ali. Okay काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट इसके राइटर्स हैं। <clears throat> ओके तो इनका नाम है माइक पॉम्पियो, इनका नाम है माइक पॉम्पियो। चलिए अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस आईटीआई संस्थान द्वारा कृत्रिम हृदय विकसित किया गया है? तो कृत्रिम हृदय, ओके कृत्रिम हृदय किसने विकसित किया है बताइए? IIT Delhi, IIT Kanpur, IIT Madras या आईआईटी गुवाहाटी। तो आपको पता है दिल, दिल का रिलेशन किससे? हृदय यानी दिल, और दिल का रिलेशन दिल्ली से है, तो करेक्ट आंसर क्या हो गया? IIT Delhi. Okay ऐसे ही छोटे छोटे ट्रिक्स आप बना सकते हैं खुद के याद करने के लिए। डन। हाँ मित्रों, एक क्वेश्चन यहाँ पर गलत करवा दिया हमने, उसको सही कर लीजिए। इसका जवाब इसरो नहीं है, इसका जवाब जो है नासा है। ओके नासा ने जो स्पेस एजेंसी पृथ्वी के पानी का सर्वेक्षण करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मिशन स्टोव नहीं है, एस डब्ल्यू ओ टी शुरू किया है। ओके तो इसको <clears throat> इसको किसने स्टार्ट किया है? इसको नासा ने स्टार्ट किया है। ओके अमेरिकन स्पेस एजेंसी क्या है? नासा है। ओके डन। चलिए अगला जहां पर थे वहां पर आ जाते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि ओके, अगला क्वेश्चन करते हैं। खेलो इंडिया सीनियर राष्ट्रीय महिला खो खो लीग कहाँ पर आयोजित की गई है? ओके, खेलो इंडिया सीनियर, तो देखिए नई दिल्ली, लखनऊ, चंडीगढ़, जयपुर। तो खो खो का खेल कहाँ पर खेला गया है? तो इसका आंसर है आपका चंडीगढ़ में आयोजित की गई थी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, देखिए कौन सा देश तेरहवीं व्यापार संगठन मंत्री स्तरीय बैठक, मतलब तेरहवीं व्यापार संगठन मंत्री स्तरीय बैठक 2024 की मेजबानी करेगा? Which country will host the W thirteenth W T O, okay, World Trade Organization ministerial meeting को कौन आयोजित करेगा? ओके, तो बताइए कौन है ऐसा, कौन सी कंट्री है जो तेरहवीं विश्व व्यापार संगठन में मंत्री स्तरीय बैठक को आयोजित करेगा? <clears throat> ओके, इसका करेक्ट आंसर क्या है? यूएई। इसका करेक्ट आंसर क्या है? यूएई। एक बात मैं आपको और बताऊंगा, फुटबॉल को आयोजित, फुटबॉल वर्ल्ड कप को आयोजित कराने वाली संगठन का नाम क्या है? F I F A, FIFA. और बास्केटबॉल को आयोजित करने वाली संगठन का नाम है F I B A, B for basketball. थोड़ा सा फर्क रहता है, बस ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, किस राज्य की सरकार ने हाल में ही ग्लोबल सिटी अभियान की शुरुआत की है? ग्लोबल सिटी अभियान उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु। उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटक और तमिलनाडु, इन सरकारों में से किसने ग्लोबल सिटी अभियान, तो करेक्ट आंसर इसका क्या है? उत्तर प्रदेश ने ग्लोबल सिटी अभियान की शुरुआत करी है। वनडे क्रिकेट में पांचवें सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन से बन गए हैं? पांचवें सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी, ओके, विराट कोहली, रोहित शर्मा, शिखर धवन या स्टीव स्मिथ। बताइए, विराट कोहली, रोहित शर्मा, शिखर धवन या स्टीव स्मिथ। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? विराट कोहली जो है पांचवें सबसे ज़्यादा बनाने वाले रन बन गए हैं। ओके, कह रहा है किस राज्य के पहले बौद्ध विश्वविद्यालय की स्थापना की गई है? मेघालय, त्रिपुरा, असम, उड़ीसा। तो बताना है कि मेघालय, त्रिपुरा, असम और उड़ीसा में किसने करी है? तो करेक्ट आंसर क्या है? देखिए त्रिपुरा, त्रिपुरा में बौद्ध विश्वविद्यालय की स्थापना की गई है। ओके, तो फिर से मैं एक बार इसके लिए मेमोरी चेन बनाऊंगा। देखिए बौद्ध में तीन वर्ड हैं और त्रिपुरा में कितने भी वर्ड हैं? तीन वर्ड हैं। तो थोड़ा सा आपको ये याद करने में मदद करेगा। अगला है देखिए किस शहर में अर्बन ट्वेंटी सम्मेलन, तो ये यू ट्वेंटी है, जी ट्वेंटी नहीं, जी ट्वेंटी पुदुचेरी में हुआ था। अर्बन ट्वेंटी का सम्मेलन कहाँ पर मेज़बानी करेगा, कौन सा शहर मेज़बानी करेगा? ओके, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? अहमदाबाद। इसका करेक्ट आंसर है अहमदाबाद। चलिए, भारत ने किस देश से अपने संविधान में तेरहवें संशोधन को लागू करने का आग्रह किया है? देखिए कह रहा है कि भारत ने किस देश से अपने संविधान में तेरहवें संशोधन को लागू करने का आग्रह किया। इंडिया ने किस कंट्री से कहा है कि अपने जो थर्टीन जो कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट हुआ है उसको वो लागू करे, ओके, इम्प्लीमेंट करे। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका आंसर है नेपाल।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट, सॉरी, इसका आंसर नेपाल नहीं है, इसका आंसर श्रीलंका है, क्योंकि वो तमिल्स को लेकर के जो प्रॉब्लम है उनके लिए श्रीलंका को भारत ने रिक्वेस्ट की है कि आप इसको लागू करिए। हॉकी विश्व कप में किस देश ने हॉकी के हॉकी कप के विश्व कप के इतिहास में सबसे बड़ी जीत हासिल की है? तो आपको पता होना चाहिए कि हॉकी में जो बादशाहत है किस देश की है। ओके, बादशाहत I think Netherlands की है। तो नीदरलैंड ने यहाँ पर हराया है और किस देश को हराया है? चिली को हराया है। कितने से? चौदह जीरो से हराया है। तो यहाँ पर जो नीदरलैंड ने है सबसे बड़ी जीत हासिल करी है। अगला क्वेश्चन है, सबसे किस राज्य में देश की सबसे बड़ी समकालीन कला प्रदर्शनी आरंभ की गई? सबसे बड़ी समकालीन, तो पंजाब नहीं है, हरियाणा नहीं है, उत्तर प्रदेश नहीं है। करेक्ट आंसर इसका क्या है? केरल है। सबसे बड़ी कला प्रदर्शनी जो है केरल में आयोजित की गई है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, किसके द्वारा लिखी पुस्तक brave hearts of Bharat vignettes from Indian history पुस्तक का विमोचन किया गया है? The book brave hearts from hearts of India vignettes from Indian history authored by whom has been released. ठीक है, तो करेक्ट आंसर देखिए इसका क्या है। इसका आंसर है सलमान रुश्दी, पुराने पुराने पुराने, ये आंसर है विक्रम संपत ने ब्रेव हार्ट्स ऑफ भारत। चलिए अगला देखिए, हाल ही विश्व बैंक ने किस के संरक्षण के लिए वन्यजीव संरक्षण बॉन्ड जारी किया है? किसके संरक्षण के लिए? Recently the World Bank has issue wild life conservation bond for the protection of, तो इसके लिए दिख रहा है आपको इमेज में कौन है? राइनो। ओके, ब्लैक राइनो जो है, <clears throat> ब्लैक राइनो यानी गेंडे के संरक्षण के लिए है ना बॉन्ड जारी किया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, किस राज्य किस राज्य सरकार ने स्कूली स्तर पर सामाजिक और भावनात्मक शिक्षा प्रदान करने के लिए सहर्ष योजना शुरू करी है? ओके, आपको बताना है कि किस राज्य ने सहर्ष योजना शुरू करी है। Which state government has launch Saharsh scheme to provide social and emotional education to the school? Assam, Orissa, Tripura, Kerala. <clears throat> Okay, Assam, Orissa, Tripura, Kerala. तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है त्रिपुरा। त्रिपुरा में बहुत सारी योजनाएं स्टार्ट की गई हैं। चलिए, किस खिलाड़ी को ICC T twenty cricketer of the year का अवार्ड दिया गया? तो करेक्ट आंसर इसका क्या है? सूर्य कुमार यादव। ओके, सूर्य कुमार यादव को क्रिकेटर ऑफ द ईयर का टी ट्वेंटी में जो टी ट्वेंटी में जो आईसीसी का अवार्ड मिला है क्रिकेटर ऑफ द ईयर, वो किसको मिला? सूर्य कुमार यादव को। और गर्ल्स क्रिकेट में मिला है स्मृति मंधाना को। किसको मिला है? स्मृति मंधाना को। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसके द्वारा लिखित पुस्तक miracle of face face yoga का विमोचन किया गया है? ओके, किसके द्वारा लिखित पुस्तक मिरेकल ऑफ फेस योगा का स्था का विमोचन किया गया है? मानसी गुलाटी, मुकुल देवा, रजत चौधरी या अनुजा चौहान। मानसी गुलाटी, मुकुल देवा, रजत चौधरी या अनुजा चौहान, किसके द्वारा किया गया है?
ओके, तो देखिए यहाँ से क्या है, देखिए एम फॉर मिरेकल है और एम फॉर मानसी है, तो बहुत हेल्प मिल जाती है ऐसे कुछ क्वेश्चन से, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने राज्य में जाति सर्वेक्षण शुरू हुआ है? ये एक बहुत ही मतलब कहना चाहिए समझ में ना आने वाली स्कीम टाइप की स्टार्ट कर दी है। कौन सी सरकार है ये? बिहार सरकार ने जातिगत सर्वेक्षण शुरू कर दिया है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, परिवार पहचान पत्र शुरू करने वाला देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बन गया है? तो परिवार के हिसाब से आईडी बनाने वाला जो पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है वो बन गया है जम्मू एंड कश्मीर, ठीक ना, जम्मू एंड कश्मीर बन गया है। <clears throat> अब और एक और योजना थी, तो इसको पीपीपी भी बोलते हैं, और इसको स्टार्ट करने वाला जो पहला राज्य है, वो पहला राज्य नहीं केंद्र शासित प्रदेश कौन है, वो है आपका जम्मू एंड कश्मीर। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, एफआईडी विश्व शतरंज चैंपियनशिप की मेजबानी कौन करेगा? ओके, एफआईडीई कौन सा देश एफआईडी विश्व शतरंज चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा? तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? कजाकिस्तान। ओके, देखिए एक चीज़ मैंने बताया था आपको कि यहाँ पे परिवार पहचान पत्र के लिए जो टेरिटरी बोली गई है, मतलब केंद्र शासित प्रदेश, वो कौन है? जम्मू एंड कश्मीर है। और अगर आपको स्टेट बोले कि कौन सा स्टेट शुरू किया है तो आंसर है हरियाणा। अगर स्टेट बोला जाए तो हरियाणा ने स्टार्ट किया है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखिए, किस केंद्रीय मंत्री द्वारा स्टार्टअप मेंटरशिप के लिए एम मार्ग मार्ग पोर्टल जारी किया गया है? Okay, M double A R G Marg portal जो है ए, ओके, तो आप किसने लॉन्च किया है मार्ग पोर्टल? चलिए, इस नरेंद्र सिंह तोमर, स्मृति जुबीन ईरानी, नारायण टाटू राणे और पीयूष गोयल। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका आंसर है पीयूष गोयल। चलिए अगला देखिए, किसने ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 में महिला एकल का खिताब जीता है? तो देखिए ऑप्शन में देखिए ऑस्ट्रेलिया है और इनका नाम भी आ से स्टार्ट है। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर है आर्यन सबलेंका। ओके, इनका करेक्ट आंसर है आर्यन सबलेंका। ओके, ये है, <clears throat> इन्होंने जीता है वुमेन सिंगल टाइटल किसका और आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन का। और मेंस में किसने जीता है? नोवान जोकोविच ने जीता है। चलिए, हाल में किस राज्य में छेर छेरा छेर छेरा महोत्सव का आयोजन किया गया है? तो देखिए छा छा दो बार है और छा जो है छत्तीसगढ़ में आ रहा है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? छेर छेरा जो महोत्सव है वो छत्तीसगढ़ में ही स्टार्ट किया गया है। छेर छेरा महोत्सव जो है वो छत्तीसगढ़ में स्टार्ट किया गया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, किस देश की किस देश ने बेल्जियम को हराकर हराकर हॉकी विश्व कप 2023 जीत लिया है? बहिल किस देश ने बेल्जियम को हराकर हॉकी विश्व कप 2023 जीत लिया है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है जर्मनी ने हराया है। ओके, ये जो टीम आपको दिख रही है जर्मनी की टीम दिख रही है, जर्मनी की टीम ने बेल्जियम को हराया है।
अगला देखिए, दक्ष किस संस्था द्वारा संचालित भुगतान धोखाधड़ी की रिपोर्टिंग का मॉड्यूल है? इसको कौन सा संस्था जो है दक्ष चलाती है? Bharatiya reserve bank, NABARD, state bank of India, Punjab national bank. इसको कौन सी बैंक ऑर्गेनाइजेशन दक्ष कंपनी को चलाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है भारतीय रिजर्व बैंक यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इसका करेक्ट आंसर है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन, कलर भी चेंज कर लेते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 में किस पुरुष ने एकल खिताब जीता है? Who has won the men singles title in the Australian Open 2023? Novak जोकोविच, Roger Federer, Don Daniil Medvedev, okay and Rafael Nadal. तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका आंसर मैंने आपको अभी भी बताया भी था कि इसका आंसर है नोवाक जोकोविच। ओके चलिए अगला क्वेश्चन है, किस राज्य की उस्मानाबाद जिला अदालत को राज्य की पहली ई कोर्ट बन गई है? भाई कौन सी ऐसा राज्य है जिसकी उस्मानाबाद जिला है उसकी अदालत जो है राज्य की पहली ई कोर्ट बन गई है? उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, महाराष्ट्र। उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, महाराष्ट्र। तो करेक्ट आंसर इसका क्या है? इसका आंसर है महाराष्ट्र। ओके, उस्मानाबाद जो है वो कहाँ आता है? महाराष्ट्र में आता है। उस्मानाबाद जो है कहाँ आता है? महाराष्ट्र जिले में आता है। तो ये पहला कैसा बन चुका है? ई कोर्ट बन गई है ये। ओके, यहाँ की जिला अदालत ई कोर्ट है। भारत ने किस देश के साथ हाल में ही प्रवासन और गतिशीलता, मतलब यहाँ के लोग वहाँ जा सकेंगे और वहाँ के लोग यहाँ आ सकेंगे, तो कहाँ से कहाँ किसके साथ समझौता किया है? तो करेक्ट आंसर क्या है? देखिए जर्मनी। ओके, करेक्ट आंसर क्या है? जर्मनी के साथ भारत ने समझौता किया है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल, किस राज्य सरकार ने स्कूल ऑफ एमिनेंस परियोजना, स्कूल ऑफ एमिनेंस, देखिए स्कूल की जब भी बात आती है तो पंजाब और दिल्ली दो सरकारें याद आती हैं जो स्कूल पर बहुत अच्छा काम कर रही हैं। तो करेक्ट आंसर दिल्ली तो यहाँ है नहीं, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या है? यहाँ पे पंजाब सरकार ने स्कूल ऑफ एमिनेंस पर काम किया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कौन सा राज्य देश का पूरे तरीके से डिजिटल बैंकिंग वाला राज्य बन गया? डिजिटल बैंकिंग पूरे तरीके से जहां पर मतलब पूरा का पूरा काम डिजिटल बैंकिंग से होता है। मध्य प्रदेश, तेलंगाना, केरल। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है केरल। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारत ने किस देश के साथ मिलकर मोंगला बंदरगाह का निर्माण करने की घोषणा की है? बहुत easy question. Okay, Mongla port जो है भारत ने किस देश के साथ, तो करेक्ट आंसर इसका क्या है? बांग्लादेश के साथ मिलकर के भारत जो है मोंगला पोर्ट का निर्माण कर रहा है। ओके, ये देखिए किस किसे <clears throat> इसका करेक्ट आंसर देख लिया आपने, इसके पहले वाले का मोंगला पोर्ट था। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए यस, अगले देखिए, किसे हाल में ही जयपुर फिल्म फेस्टिवल में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड के नाम से नजा, न, मतलब नवाजा गया है? Life time achievement award Mira Nair, मेघना गुलजार, अपर्णा सेन या जोया अख्तर। एक बार फिर से क्वेश्चन पढ़ूंगा, मीरा नायर, मेघना सेन, मेघना गुलजार, अपर्णा सेन या जोया अख्तर। तो देखिए अपर्णा सेन जो है, अपर्णा सेन को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से यहाँ पर नवाजा गया है। चलिए अगला क्वेश्चन है, कलवाली सीरीज के किस पनडुब्बी को भारतीय नौसेना में शामिल किया गया है? वजीर, वगीर, वेला, करनज, करंज या खंडेरी। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर है कलवारी श्रेणी की किस पांचवी पनडुब्बी को, तो जो पांचवी पनडुब्बी है कलवारी श्रेणी की वो है क्या? वगीर। वगीर को शामिल किया गया। अगला क्वेश्चन देखिए, हाल में ही किस देश ने मधुमक्खियों को के लिए दुनिया के पहले टीके को उपयोग की मंजूरी दे दी है? मतलब मधुमक्खी पे भी टीके लगेंगे। कौन सा देश है? युगांडा, थाईलैंड, सूडान और America. Okay, so Uganda, Thailand, Sudan, America. तो कौन सी कंट्री है? वो कंट्री है मेडिकल में बहुत एडवांस कंट्री अमेरिका। ओके, अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने एनीमिया उन्मूलन कार्यक्रम Amlan, okay A M L A N launch किया है? अनीमिया के लिए इसको किस सरकार ने लॉन्च किया? तो करेक्ट आंसर इसका क्या है? आपका करेक्ट आंसर है, ये दिख रहे हैं आपके सामने नवीन पटनायक सीएम है उड़ीसा के, and correct answer is Orissa. चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, बीएसएफ ने भारत पाकिस्तान पर भारत पाकिस्तान सीमा पर सुरक्षा बढ़ाने के लिए किस अभ्यास का आयोजन किया है? इस अभ्यास को क्या बोलते हैं? इस ऑपरेशन को लॉन्च किया है, ओके, एक्सरसाइज को लॉन्च किया है बीएसएफ ने, तो इसका नाम क्या दिया गया है? ऑपरेशन मुक्ति, ऑपरेशन सुरक्षा, ऑपरेशन जागृति या ऑपरेशन अलर्ट। तो करेक्ट इसका नाम है ऑपरेशन मुक्ति। अब सीधे आपको मुक्ति दी जाएगी पाकिस्तान के टेररिस्ट को, इसलिए इसका नाम दे दिया गया है ऑपरेशन मुक्ति। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, किस राज्य ने 30% महिला आरक्षण विधेयक को मंजूरी दे दी है? मतलब 30% रिजर्वेशन को बिल्कुल पास कर दिया है। ऐसी कौन सी राज्य है? उत्तराखंड, <coughs> हिमाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़ या झारखंड। ऐसी कौन सी राज्य सरकार है जिसने की दे दी है परमिशन 30% रिजर्वेशन की? तो करेक्ट आंसर इसका याद रखिए उत्तराखंड। ओके, उत्तराखंड यहाँ है इसका करेक्ट आंसर। चलिए अगला देखिए, किस राज्य ने वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट योजना की शुरुआत की है? एक डिस्ट्रिक्ट एक एक जिला और उसका एक खेल। ओके, तो करेक्ट आंसर इसका क्या है? इसका उत्तर भी उत्तर प्रदेश ही है। उत्तर प्रदेश ने लॉन्च करी है वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट। अगला क्वेश्चन, कोविड नाइन्टीन महामारी के खिलाफ लड़ाई में योगदान देने के लिए किस डॉक्टर डॉक्टर पंगत राव पंगत राव कदम पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? Okay, who has been awarded by the doctor Pangat Rao Kadam award for his contribution in the fight against the COVID nineteen pandemic. तो करेक्ट आंसर इसका क्या है? इसका आंसर है अदार पूनावाला। इन्होंने कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन बनाने में बहुत ज़्यादा अच्छा काम किया था। इनका नाम है अदार पूनावाला। चलिए अगला देखिए, अगला क्वेश्चन 71, कौन सी भारतीय पार्टी दुनिया की पहली तरीके से पूरी डिजिटल डिजिटल पार्टी बन गई है? Which of the Indian party has become the world first fully digital party? भाई इंडिया में भी नहीं, वर्ल्ड में, वर्ल्ड में टोटली डिजिटल पार्टी बन गई। तो करेक्ट आंसर क्या है? भारतीय जनता पार्टी जो है बीजेपी, वो बन चुकी है भारतीय जनता पार्टी। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, किस देश को छोड़ करके भारत विश्व स्तर पर तीसरा सबसे बड़ा ऑटो बाजार बन गया है? India has become third largest auto market globally, leaving behind the country. तो करेक्ट आंसर इसका क्या है? भारत ने अभी अभी रिसेंटली जापान को पीछे छोड़ा है और ये भारत जो है वर्ल्ड का तीसरा सबसे बड़ा ऑटो बाजार बन चुका है। चलिए अगला <clears throat> अगला देखिए, प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है?
ओके, तो आपके ऑप्शंस क्या हैं भाई साहब? आपके ऑप्शंस हैं 6 जनवरी, 7 जनवरी, 8 जनवरी, 9 जनवरी। प्रवासी भारतीय दिवस, ठीक है ना, मतलब एनआरआई डे एक तरीके से आपको कब मनाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर बताइए जल्दी से, प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? ओके, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? 9 जनवरी। ओके, इसका करेक्ट आंसर क्या है? 9 जनवरी। याद रखिए प्रवासी भारतीय दिवस, इसको एनआरआई डे बोलते हैं, तो एन से क्या याद रखिए? 9। ओके, सो ये 9 जनवरी को मनाया जाता है। ओके, प्रवासी भारतीय दिवस जो होता है 9 जनवरी को मनाया जाता है। चलिए अगला देखिए, किस भारतीय स्टार्टअप को द अर्थ शॉट पुरस्कार 2022, द अर्थ शॉट पुरस्कार 2022 किसको दिया गया है? तो अर्थ का रिलेशन किससे है? जमीन, और जमीन का रिलेशन किससे है? खेती से है। तो करेक्ट आंसर खेती को, खेती को इस स्टार्टअप को दिया गया है। चलिए अगला देखिए, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए ऑस्कर नामांकन पाने वाली सर्वश्रेष्ठ पहली एशियाई महिला। भाई एशियाई बोल दिया है तो देखिए एंजेलिना जॉली तो हो नहीं सकती है, जेनिफर लॉरेंस भी हो नहीं सकती है। ओके, बेटी वाइट ये इंग्लैंड तरफ की लग रही, तो करेक्ट आंसर मिशेल यो, यो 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 कहाँ की है ये? ये है मिशेल यो है। करेक्ट आंसर क्या है? मिशेल यो। तो ये कहाँ की है? देखिए मिशेल एम से याद रखिए, ये मलेशिया की है। कहाँ की है ये? ये मलेशिया की है। ओके, चलिए अगला सब, अगला क्वेश्चन देखिए, किस राज्य में संविधान साक्षरता अभियान शुरू किया है? संविधान की साक्षरता बढ़ाई जाएगी, किस राज्य में शुरू किया गया? महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, ओके <clears throat> और देखिए क्या है, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, केरल, राजस्थान। तो देखिए आपको सबसे ज़्यादा साक्षरता की बात करी जाती है कहाँ पर? केरल की बात की जाती है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? केरला। बिल्कुल सही, Kerala is the correct answer. चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाल ही में भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष बनाया गया है। पहल भारतीय ओलंपिक संघ की पहली फर्स्ट महिला अध्यक्ष बनी है, तो ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है। पीटी उषा को भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष बनाया गया है। PT Usha is the correct answer. Okay, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पर्यावरण मंत्रालय ने संरक्षित पौधों की सूची में किस फूल को शामिल किया गया है? मतलब कि which flower has been included in the list of the protected plants by the ministry of environment. तो देखिए यहाँ पर ये प्लांट भी दिख रहा है, तो इसको करेक्ट आंसर इसका नील कुरिंजी, कुरिंजी, नील कुरिंजी। ओके, नील कुरिंजी करेक्ट आंसर है इसका, इसको संरक्षित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल में ही लक्ष्मी सिंह को किस राज्य की पहली महिला पुलिस कमिश्नर बनाया गया है? ओके, तो women first women police commissioner जो है पहली राज्य में बनाया गया है, किस स्टेट में? उत्तराखंड, <clears throat> ओके, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड। तो इसका करेक्ट आंसर है उत्तर प्रदेश ही इसका करेक्ट आंसर है जो दिया गया है। चलिए अगला देखिए, कह रहा किस देश में भारत के प्रसिद्ध सांची गेट की प्रतिकृति का अनावरण, मतलब इसी का बिल्कुल मिलता हुआ मॉडल को अनावृत किया गया है, किस देश में कराया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है क्या? जर्मनी, इटली है, फ्रांस है, डेनमार्क है। तो इसका करेक्ट आंसर है जर्मनी। ओके, जर्मनी में इसका बिल्कुल मिलता हुआ प्रतिकृति का अनावृत किया गया है।
चलिए अगला देखिए, सेबी ने किसको बीएसई का नया एमडी नया एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया है? सेबी, सेबी जानते हैं ना आप, एस ई बी आई, ओके, जो बैंक को नियामक करती है। सेबी ने किसको बनाया है बीएसई का नया एमडी? कैलाश वर्मा, दिनेश कुमार, सुंदरमन राममूर्ति, प्रवेश अग्रवाल। ओके, कैलाश वर्मा, दिनेश कुमार, सुंदरमन राममूर्ति या प्रवेश अग्रवाल। ओके, तो इसका नाम से से है, एस से सुंदरमन राममूर्ति। देखिए बहुत सारी हिंट होती हैं जो हमारी मदद करती हैं। अगला चलिए देखिए, विश्व हिंदी दिवस का मनाया जाता है। देखिए हमारे देश में दो हिंदी दिवस होते हैं, एक भारतीय हिंदी दिवस और एक होता है विश्व हिंदी दिवस। तो विश्व हिंदी दिवस का मनाया जाता है सात जनवरी, आठ जनवरी, नौ जनवरी या दस जनवरी। तो ये भी मनाया जाता है दस जनवरी। देखिए दस दिसंबर को रहता है मानवाधिकार दिवस और दस जनवरी को होता है हिंदी दिवस, दस जनवरी को होता है हिंदी दिवस। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, गूगल पे, गूगल ने किस देश में यूपीआई भुगतान के लिए sound port by Google Pay का परीक्षण किया है? यस, किस देश में यूपीआई भुगतान के लिए sound port by Google Pay, जैसे आपने देखा होगा अभी, अभी आपने देखा है कि पेटीएम का, फ़ोन पे का साउंड साउंड पोर्ट आ चुका है, बट अब यूपीआई के लिए गूगल पे का परीक्षण किस देश में किया गया है? नेपाल में, भूटान में, बांग्लादेश में और भारत में। तो इसका करेक्ट आंसर है इसका भारत में। आप जानते हैं कि सभी कंट्रीज़ में आ, मतलब इंडिया में सारे लगभग साउंड पोर्ट इस्तेमाल किए जा रहे हैं, तो इसका भी परीक्षण क्या है, भारत में किया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन, सियाचिन में सक्रिय रूप से तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन सी बन गई सियाचिन <clears throat> में? ओके, कौन है? कैप्टन शिवा चौहान, मीना, पुनीता अरोड़ा, मिताली, दीपक। तो देखिए सियाचिन में एस से शुरू हो रहा है और यहाँ पे भी शिवा, शिवा चौहान जो है किससे शुरू हो रहा है? एस से ही शुरू हो रहा है, तो करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन बहुत ही सरल है, राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो करेक्ट आंसर इसका हर कोई जानता है, बारह जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। ओके, और दस जनवरी को क्या मनाया जाता है? इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय हिंदी दिवस। याद रखिएगा दस जनवरी को, अभी आया था क्वेश्चन, दस जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है। चलिए अगला देखिए, अगला कह रहा है मिसेज वर्ल्ड 2022। अभी इनके बारे में आया था पेपर में कि मिसेज वर्ल्ड 2022 कौन सी है? Elena Rivera, okay, Sargam Kaushal, <clears throat> okay, Priyanka Rani Joshi या या शनीक सिंह। तो ये जम्मू कश्मीर की है, उनका करेक्ट आंसर क्या है? सरगम कौशल। ओके, कश्मीर से हैं सरगम कौशल, मिसेज वर्ल्ड 2022। ओके, सरगम, क्योंकि मिसेज वर्ल्ड ये सुंदरी है, सुंदरी सासे सरगम कौशल। चलिए अगला क्वेश्चन है, आदिवासियों को बुनियादी दस्तावेज प्रदान करने वाला पहला जिला कौन सा बन गया है? तो आदिवासियों को प्रदान करने वाला जो पहला जिला बन गया है वायनाड, और ये कहाँ है? ये केरल में है, केरल में है। ओके, वायनाड जो है, वायनाड ने आदिवासियों को पहला बुनियादी दस्तावेज प्रदान कर दिए, बुनियादी दस्तावेज प्रदान कर दिए केरल ने। ओके, चलिए, किस देश के मिसेल सेंटेलिया ने मिरर टाइपिंग किताबें बना करके, मिरर टाइपिंग किताबें बना करके गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बना लिया है? किस देश के मिसेल किस देश के मिसेल सेंटेलिया ने मिरर टाइपिंग किताबें बना करके गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बना लिया है? जर्मनी, इटली, यूक्रेन, <clears throat> ओके, इटली, यूक्रेन, रूस। तो करेक्ट आंसर इसका क्या है? इटली। करेक्ट आंसर इसका क्या है? इटली। चलिए अगला देखिए, अगला अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश को एन एच ए आई का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? एन एच ए आई किस किस आदमी को N H A I national highway authority of India का आ, किया गया है? तो करेक्ट आंसर इसका क्या है? संतोष कुमार दास। संतोष कुमार दास को बनाया गया है। अगला क्वेश्चन, भारतीय डाक विभाग द्वारा किस राज्य में समुद्र मार्ग से पार्सल पहुंचाने के लिए तरंग मेल सेवा, तो समुद्र मार्ग से किस में इस्तेमाल किया जाता है तरंग मेल सेवा? तो करेक्ट आंसर इसका है गुजरात। गुजरात में तरंग मेल सेवा स्टार्ट की गई है, समुद्री सीमाएं लगी हुई हैं, गुजरात का इस्तेमाल करिए। चलिए, किस राज्य के गंजम जिले का अस्का थाना देश के नंबर वन पुलिस स्टेशन बन गया है? मतलब कौन सा राज्य है जिसके गंजम जिले का अस्का थाना? तो भैया गंजम जिला कहाँ आता है और अस्का थाना उसका है, बताइए कहाँ है? गोवा में, उड़ीसा में, उत्तराखंड में, आसाम में। ओके, तो इसका आंसर है उड़ीसा। उड़ीसा का जो गंजम जिले का अस्का थाना जो है नंबर वन पुलिस स्टेशन बन गया है। चलिए अगला क्वेश्चन, इस क्रिकेटर ने एक ओवर में छः छक्के लगा करके वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। एक ओवर में, सॉरी छः नहीं सात छक्के, सात छक्के लगा करके वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या है? ऋतुराज गायकवाड़ ने सात छक्के लगा करके रिकॉर्ड बनाया है। चलिए, कहाँ पर उत्तर भारत की सबसे बड़ी तैरती सौर परियोजना बनाई गई? उत्तर भारत की चंडीगढ़, लखनऊ, देहरादून, हरिद्वार। <clears throat> चंडीगढ़, लखनऊ, लखनऊ, देहरादून और हरिद्वार। बताइए तो करेक्ट आंसर इसका कितना है? इसका आंसर है चंडीगढ़ में बनाया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो अभी अभी जनवरी में भारतीय सेना दिवस मनाया गया था और ये ये जो है किस तारीख को मनाया गया था? ये पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है। ओके, ये कब मनाया जाता है? पंद्रह जनवरी को। पंद्रह अगस्त को हमारा होता है इंडिपेंडेंस डे और उसी के जैसे पंद्रह जनवरी को होता है भारतीय सेना दिवस। चलिए अगला क्वेश्चन, किस राज्य ने केंद्र शासित प्रदेश, किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में hundred days to beat plastic अभियान शुरू हुआ है? मतलब hundred days to beat plastic, okay अभियान। तो करेक्ट आंसर क्या है इसका? नई दिल्ली। नई दिल्ली में hundred days to beat plastic अभियान शुरू हुआ है। चलिए <clears throat> अगला देखिए, भारत ने किस देश को पेंटावैलेंट टीके देने का, मतलब पांच बीमारियों वाला टीका देने का भारत ने घोषणा की है? किस देश को भारत ने पेंटावैलेंट टीके की देने की बात करी है? पाकिस्तान को, क्यूबा को, ईरान को, युगांडा को। ओके बताइए एक बार किसको भारत ने, India has announce to donate pentavalent vaccine to which country? तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? क्यूबा, जिसे हम शक्कर का कटोरा भी कहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, किस अभिनेत्री द्वारा फीफा विश्व कप ट्रॉफी का अनावरण किया जाएगा? Okay, FIFA world cup trophy का अनावरण किसके द्वारा किया जाएगा? करेक्ट आंसर इसका है दीपिका पादुकोण के द्वारा फीफा विश्व कप ट्रॉफी का अनावरण किया जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है। When is the international education day celebrated? अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल एजुकेशन डे कब मनाया जाता है बताइए।
21 जनवरी, 22 जनवरी, 23 जनवरी, 24 जनवरी। तो एक चीज़ समझ में आ रही है कि जनवरी में बहुत सारे डेज हैं, तो ये मनाया जाता है 26 जनवरी से दो दिन पहले। ओके, 26 जनवरी से दो दिन पहले, 26 के पहले 25 है, 25 को क्या मनाया जाता है? संविधान दिवस, संविधान दिवस मनाया जाता है। और इसके बाद 24 को, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? 24 जनवरी को इसको मनाया जाता है, है ना। <clears throat> तो 24 जनवरी इसका करेक्ट आंसर है। ओके, तो करेक्ट आंसर इसका क्या है? 24 जनवरी। चलिए अगला देखिए क्वेश्चन क्या है, कौन सा देश हाइड्रोजन संचालित ट्रेन शुरू करने वाला एशिया का पहला और दुनिया का दूसरा देश बन गया? तो कौन सा है भाई साहब? चाइना। चाइना ने जो हाइड्रोजन संचालित ट्रेनें स्टार्ट करी हैं, इस तरीके से जो चाइना है वो देश एशिया का पहला और दुनिया का दूसरा देश बन चुका है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में यूरोजोन में शामिल होने वाला बीसवां देश कौन सा बन गया? Which country has recently become the twentieth country to join eurozone. Eurozone को ज्वाइन करने वाला जो है कौन सा देश बन गया है? बीसवां देश बन गया है। ऑप्शन है यूक्रेन, केन्या, डेनमार्क या क्रोएशिया। तो करेक्ट आंसर इसका बताइए क्या है? Eurozone. Okay, recently become the twentieth country to join the eurozone, मतलब यूरोजोन में आता है, तो इसका करेक्ट आंसर है क्रोएशिया। हाँ, यहाँ पे मैंने इसको 25 को मैंने संविधान दिवस शायद बोल दिया है, 25 को याद रखिएगा, संविधान दिवस नहीं होता है, 25 को होता है राष्ट्रीय मतदाता दिवस। ओके, 25 तारीख को क्या होता है? राष्ट्रीय मतदाता दिवस। इस दिन जो होता है मतदान के बारे में जागरूक किया जाता है, तो ये होता है राष्ट्रीय मतदाता दिवस। डन। चलिए तो देखिए यहाँ तक हमने बता दिया था कि यूरोजोन में शामिल होने वाला जो बीसवां देश है वो कौन सा है? क्रोएशिया है। अब आगे पढ़ते हैं, देखिए अगला क्वेश्चन है, ग्लोबल एविएशन सेफ्टी रैंकिंग में भारत की रैंक कौन सी है? करेक्ट आंसर है 48, भारत का जो अड़तालीसवां स्थान है। अगले क्वेश्चन की तरफ बनते हैं, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है 26 जनवरी के एक दिन पहले, मतलब कि 25 जनवरी को। ओके, अगला क्वेश्चन, कौन सा राज्य प्रति परिवार औसत मासिक आय में ज़्यादा है? ओके, तो एम फॉर मासिक आय और एम फॉर मेघालय। मेघालय एक छोटा राज्य है जो कि औसत मासिक आय में बहुत ज़्यादा है। चलिए अगला क्वेश्चन है, ये तो मैंने इसका आंसर भी लिख रखा है। सूर्य किरण जो आय, सूर्य किरण अभ्यास जो है, प्रशिक्षण अभ्यास किसके साथ भारत करते हैं? नेपाल के साथ। चलिए अगला क्वेश्चन है, घुघुआ नेशनल पार्क भारत जीवाश्म पार्क कहाँ पर है? तो अपने मध्य प्रदेश में ये डिंडौरी जिला में स्थित है घुघुआ नेशनल पार्क। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, औरंग राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो औरंग राष्ट्रीय उद्यान जो है कहाँ पर है? ये आंध्र प्रदेश, बिहार, असम, अरुणाचल प्रदेश। तो करेक्ट आंसर क्या है? यह असम में स्थित है। ओरंग, ओरंग जो है तीन शब्दों में है, देखिए ओ रंग और ओरंग भी असम भी तीन शब्दों में हिंदी में असम। ओके, तो याद रहेगा। चलिए दुनिया का सबसे महंगा गेम कौन खेलते हैं? टाइगर वुड्स। और किस खेल से प्रसिद्ध हैं? ये प्रसिद्ध है गोल्फ गेम से। ओके, किस गेम के लिए जाने जाते हैं? गोल्फ के लिए जाने जाते हैं। सत्रिया किसका शास्त्रीय नृत्य है? फिर से तीन वर्ड है सत्रिया, और ये कहाँ होता है? असम है। ओके, सत्रिया कहाँ का राष्ट्रीय नृत्य है? असम है। चलिए रंगनाथ मंदिर देखिए, द्रविड़ शैली का मंदिर है और ये कहाँ पर है? तमिलनाडु में है। द्रविड़ शैली के मंदिर तमिलनाडु में है। अगला क्वेश्चन है, डिएगो गार्सिया जो द्वीप है वो कहाँ, कौन से सागर में आता है? तो ये हिंद महासागर में आता है डिएगो गार्सिया। कुल्लू घाटी भारत में किसके लिए प्रसिद्ध है? सेब के लिए प्रसिद्ध है कुल्लू घाटी। अगला देखिए क्वेश्चन, हजार झीलों की भूमि, लगभग एक लाख सतासी हजार झील हैं, कहाँ पर है? हजार झीलों की भूमि फिनलैंड में है। अगला, अमर्त्य सेन को उन्नीस सौ अंठानवे में किस क्षेत्र के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो इनको दिया गया था आर्थिक विज्ञान के लिए, ओके, इकोनॉमिक साइंस के लिए। चलिए <clears throat> यस, ठीक है। अगला देखिए, advance numerical and research analysis group Anurag कहाँ पर स्थित है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 114 कि advance numerical research and analysis group Anurag कहाँ पर, किस जगह पर स्थित है? आगरा, हैदराबाद, बेंगलोर या चंडीगढ़? ओके, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है आपका हैदराबाद। इसका करेक्ट आंसर आपका क्या है? हैदराबाद। चलिए आगे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। अगला क्वेश्चन है कि डिब्रू साई खोवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो डिब्रू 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 कहाँ पर आता है? डिब्रू असम में आता है, डिब्रूगढ़ भी असम में है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? इसका करेक्ट आंसर असम है। तो डिब्रू जहाँ भी आपको दिख जाए वहाँ पर समझ लीजिए, क्योंकि असम का एक शहर है जिसका नाम है डिब्रूगढ़। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, एन साधारण person guide to empire, N साधारण पर्सन के, के लेखक कौन से हैं? तो करेक्ट आंसर इसका बताइए, चेतन भगत, एपीजे कलाम, अरुंधति राय। तो करेक्ट आंसर किसका है? एन, है ना, एन साधारण, ए से ए और ए से अरुंधति। चलिए, खापरवास वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? खापरवास, खापरवास बताइए, हिमाचल प्रदेश में है, गुजरात में है, हरियाणा में है या मिजोरम में है? खापरवास, खापरवास बताइए वन जीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? ओके, तो ये कहाँ पर है? हरियाणा में, याद रखिएगा। खापरवास कहाँ पे? हरियाणा में है। भारत के टेक्सटाइल सिटी के रूप से किस शहर को जाना जाता है? कोयम्बटूर को, कुर्ग को, अहमदाबाद को या शिलांग को? तो करेक्ट आंसर है भारत की जो टेक्सटाइल सिटी है वो क्या है? कोयम्बटूर। <clears throat> ओके, अहमदाबाद को क्या बोलते हैं? मैनचेस्टर ऑफ इंडिया बोलते हैं, वो कपड़ों के लिए है, बट कोयम्बटूर जो है किसके लिए है? कोयम्बटूर है भारत की textile city. Correct answer Coimbatore. चलिए, पेंच पेंचला कोना जलप्रपात कहाँ पर है? पेंचला कोना जलप्रपात कहाँ पर है? पेंचला कोना जलप्रपात किस पर, किस स्थान पर है? महाराष्ट्र में है, आंध्र प्रदेश में है, केरल में है, कर्नाटका में है? बताइए एक बार। ओके, करेक्ट इसका आंसर क्या है? B option Andhra Pradesh. Okay, yes, B answer क्या है? आंध्र प्रदेश। ठीक है, अगर देखिए कांकेर पैलेस कहाँ पर स्थित है? तो भाई कांकेर जिला जब छत्तीसगढ़ में है तो कांकेर पैलेस भी कहाँ पर होगा? छत्तीसगढ़ में ही होगा। चलिए, राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर है भाई? इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर है? वो तो दिल्ली में है। राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा यहाँ पर आपसे पूछा गया कि कहाँ पर है, नई दिल्ली तो हो नहीं सकता है। ओके, तो राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर है बताइए एक बार सोच करके। ओके, इसका आंसर है तेलंगाना। न-, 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 करेक्ट आंसर बिल्कुल सही। तो इसका आंसर क्या है? तेलंगाना में है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किस शब्द का प्रयोग शतरंज में नहीं होता है? गैम्बिट, गतिरोध, सेलमेट, जिगर, फाइले। तो फाइले होता है, सेलमेट होता है, गैम्बिट भी होता है। तो करेक्ट आंसर क्या है? जिगर। जिगर नाम का कोई शब्द नहीं हुआ करता है। भाई फोटो गलती से दूसरी आ गई यहाँ पे, है ना। चलिए अगला देखिए, ये विरूपाक्ष मंदिर, हाँ इस पीछे की फोटो इधर आ चुकी है। विरूपाक्ष मंदिर जो है, विरूपाक्ष मंदिर जो है कहाँ पर स्थित है? ओके, आसाम में है, कर्नाटक में है, केरल में है, गुजरात में है। विरूपाक्ष मंदिर, Virupaksha temple is situated in which state? Assam, Karnataka, Kerala या गुजरात? ओके, करेक्ट आंसर बताइए इसका। तो इसका आंसर है कर्नाटका। विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पर है? कर्नाटका में है। वैसे ये तो समझ में आ गया था, मंदिर ज़्यादातर साउथ इंडिया में है, तो गुजरात का नहीं लग रहा था, असम का नहीं लग रहा था, बट कर्नाटका में है। चलिए अगला, बुगुरम्बा किस भारतीय राज्य का लोक नृत्य है? देखो बुगुरम्बा ये लेडीजें हैं, ये बुगुरम्बा नाच रही हैं। उड़ीसा, <clears throat> Himachal Pradesh, पश्चिम बंगाल या आसाम? बताइए बुगुरम्बा जो है किस राज्य का स्टेट नृत्य है? तो फिर से एक बार आसाम ने बाजी जीत ली है। आसाम जो है, आसाम का स्टेट नृत्य है बुगुरम्बा। चलिए इंदिरा प्रियदर्शनी स्टेडियम कहाँ पर है? इंदिरा प्रियदर्शनी स्टेडियम मध्य प्रदेश में नहीं है। ओके, बताइए कहाँ पर है इंदिरा प्रियदर्शनी स्टेडियम? मध्य प्रदेश ऑप्शन दिए गए हैं, दिल्ली दिया गया है, झारखंड दिया गया है, आंध्र प्रदेश दिया गया है, ओके, और मध्य प्रदेश दिया गया। करेक्ट आंसर इसका क्या है? Andhra Pradesh. Okay, correct answer इसका क्या है? आंध्र प्रदेश। चलिए सिम्हा पोषक किस राज्य का नृत्य है? सिम्हा पोषक किस राज्य का नृत्य है? केरल का है, मणिपुर का है, कर्नाटक का है, महाराष्ट्र का है। ओके, सिम्हा पोषक जो है कहाँ का स्टेट नृत्य है? चार ऑप्शन दिए, बताइए करेक्ट आंसर। ओके, तो इसका सही जवाब नोट कर लीजिए। इसका सही जवाब है कर्नाटक। कर्नाटक का सिम्हा पोषक जो है ये कर्नाटक का स्टेट नृत्य है। चलिए अगला क्वेश्चन है, यहाँ मैलिंग नेशनल पार्क है। मैलिंग मैलिंग नेशनल पार्क बताइए कहाँ पे है? तो मैलिंग नेशनल पार्क कहाँ पे है? अरुणाचल प्रदेश में है। मैलिंग नेशनल पार्क जो है वो कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में है मैलिंग नेशनल पार्क। चलिए B option is the correct answer. अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से कौन सा रोग होता है? घातक एनीमिया होता है, ओके, पेरेस्टेशिया होता है, बेरी बेरी होता है, स्कर्वी होता है। तो देखिए विटामिन बी ट्वेल्व जो होता है उससे जो रोग होता है होता है, है ना, घातक रक्ताल्पता, मतलब कि एनीमिया रोग हुआ करता है। चलिए अगला, नेलापट्टू पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? Where is the Nelapattu bird sanctuary? Tamil Nadu, Kerala, Karnataka, Andhra Pradesh. Okay, Tamil Nadu चारों साउथ इंडियन स्टेट है। बताना है आपको कि नेलापट्टू कहाँ पर है, नेलापट्टू कहाँ पर स्थित है। तो करेक्ट आंसर इसका है, नोट करिए, Andhra Pradesh. Okay, correct answer इसका आंध्र प्रदेश। संजीत कुमार किस खेल श्रेणी से संबंधित एक भारतीय खिलाड़ी है? संजीत कुमार आपको बताना है, तीरंदाजी, मुक्केबाजी, भारोत्तोलन, फर्राटा। तो करेक्ट आंसर इसका क्या है? संजीत कुमार जो है मुक्केबाजी से रिलेटेड है। ओके, संजीत कुमार अभी एशियन गेम्स में भी उन्होंने खेले थे, अच्छा खेले थे। तो संजीत कुमार कहाँ पर हैं? मुक्केबाजी से हैं। चलिए, आधुनिक भारत के पिता के, के नाम से किसे जाना जाता है? मुख्य महात्मा गांधी, राजा राम मोहन राय, बी आर अंबेडकर या होमी जहांगीर भाभा। तो भाई ये पिक्चर से कंफ्यूज ना होए, करेक्ट आंसर क्या है? आधुनिक भारत के पिता जो है Raja Ram Mohan Roy. <clears throat> Okay, correct answer क्या है ऊपर वाले क्वेश्चन का? राजा राम मोहन राय। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। द एंड ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? द एंड ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? भारत पाकिस्तान के विभाजन पर ये लिखी हुई है ये किताब और आपको बताना है कि द एंड ऑफ इंडिया के लेखक कौन है। शोभा डे, सलमान रुश्दी, खुशवंत सिंह या रविन्द्रनाथ टैगोर। बताइए कौन सा है करेक्ट आंसर। ओके, <clears throat> इनके बारे में लिखा है खुशवंत सिंह ने, बहुत बढ़िया किताब लिखी है खुशवंत सिंह ने, द एंड ऑफ इंडिया के बारे में लिखा है। चलिए <clears throat> हम्म चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? नल सरोवर, नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? गुजरात, हरियाणा में है, गुजरात में है, उत्तर प्रदेश में है या हिमाचल प्रदेश में है? हरियाणा, गुजरात, उत्तर प्रदेश या ओके, तो देखिए क्या लिखा हुआ है, नल सरोवर। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर नोट कर लीजिए, इसका आंसर है गुजरात। ओके, नल सरोवर जो अभ्यारण्य है वो कहाँ पर स्थित है? गुजरात में स्थित है। दिलीप ट्रॉफी भाई सबको ही जानते होंगे, दिलीप ट्रॉफी कहाँ खेली जाती है? ये क्रिकेट के लिए खेली जाती है। दिलीप ट्रॉफी का जो खेल होता है वो किसके लिए होता है? क्रिकेट के लिए होता है। टिहरी बांध किस राज्य में? भाई सबको बन जाएगा उत्तराखंड, पूरी दुनिया को पता है टिहरी बांध जो है वो उत्तराखंड में बन जाता है। चलिए आठ मई, एक मई को क्या होता है? श्रम दिवस। और आठ मई को क्या होता है? आठ मई को होता है विश्व रेड क्रॉस दिवस। आठ मई को क्या होता है? विश्व रेड विश्व रेड रेड क्रॉस दिवस। अगला क्वेश्चन है, ब्लू वाटर्स अहोय नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? ओके, अगला क्वेश्चन है, विश्व ब्लू वाटर्स अहोय नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? Doctor A P J Kalam, V S Naipaul, vice admiral Anoop Singh या खुशवंत सिंह। चार राइटर आपको दिए गए हैं। द ब्लू वाटर्स अहोय मतलब पानी के से रिलेटेड कोई शायद ये किताब है, आपको बताना है कि ब्लू वाटर्स अहोय किसके द्वारा लिखी गई है। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर पानी में कौन रहते हैं? नौसैनिक, और इसका आंसर मैं लगाऊंगा vice admiral Anoop Singh. Okay, Birsa Munda हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? भाई साहब बहुत ही फेमस हवाई अड्डा है, रांची में स्थित है बिरसा मुंडा हवाई अड्डा। निम्न में से कौन सा नृत्य रूप महाराष्ट्र का है? महाराष्ट्र का कौन सा है? तो भाई ढोल चोलम, दही कला, धमन। तो दही हांडी होता है, तो दही हांडी से ही रिलेटेड है दही कला, तो करेक्ट आंसर है दही कला। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान कहाँ पर स्थित है? तो राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान वहाँ होगा जहाँ पर दूध ज़्यादा होगा, तो करनाल, हरियाणा। ओके, करनाल में राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान स्थित है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, उड़ीसा में कौन सा महल मौजूद है? उड़ीसा में कौन सा महल <coughs> मौजूद है? मुस्तफ़ा कैसल, कांगला कैसल, ब्रुडमन के पैलेस या सेनापति महल। ओके, सो बताइए करेक्ट ऑप्शन कौन सा है इसका? Mustafa castle, Kangana palace, Brudemann palace या सेनापति महल। तो अंग्रेजों के समय का बना हुआ ब्रुडमन पैलेस जो है बहुत ही प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन देखिए, ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल। अरे भाई क्रिकेट देखते हो तो विक्टोरिया की टीम ऑस्ट्रेलिया से खेलती है ना, तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा? ऑस्ट्रेलिया होगा। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? Lloyds botanical garden situated in where is the Lloyds botanical garden? Okay, New Delhi, Darjeeling Paschim Bengal, Ahmedabad Gujarat या मंगलोर कर्नाटक। जवाब दीजिए कि लॉयड्स का बॉटनिकल गार्डन कहाँ पर स्थित है? Where is the Lloyds botanical garden located? New Delhi, Darjeeling, West Bengal, Gujarat. तो करेक्ट आंसर इसका क्या है? दार्जिलिंग है। चलिए अगला क्वेश्चन, भारत में एक शुरुआत में कितने मौलिक अधिकार थे? तो भारत में टोटल कितने थे मौलिक अधिकार बताइए? सेवन अधिकार थे, जिसमें से एक अधिकार संपत्ति का अधिकार हटा दिया गया है। <clears throat> ओके, संपत्ति का अधिकार छीन लिया गया है और आपके पास रह गए हैं छः। ओके, तो करेक्ट आंसर छः है। अगला, ब्लड मून शब्द का उपयोग किसके लिए किया जाता है? Blood moon, okay, B L double O D, blood moon का इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है? सूर्य ग्रहण के लिए, अर्धचंद्रमा के लिए, चंद्र ग्रहण के लिए या पूर्ण चंद्रमा के लिए? तो देखिए पूर्ण चंद्रमा यानी पूर्णिमा इस्तेमाल नहीं होता है। ओके, तो ब्लड मून का इस्तेमाल चंद्र ग्रहण के लिए होता है, लूनार एक्लिप्स के लिए। विश्व के किस देश में अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं की संख्या सबसे ज़्यादा? भाई साहब चाइना जो है सबसे ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं के साथ जुड़ा हुआ है। ओके, ना इंडिया है, ना पाकिस्तान है, नेपाल है, China is the correct answer. और चाइना की बाउंड्री चौदह देशों के साथ शेयर होती है। ओके, निम्न में से किसमें प्रति ग्राम प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है? तो भाई साहब अपने मध्य प्रदेश सोया प्रदेश का उत्पादन सोयाबीन, जिसमें प्रोटीन की मात्रा सबसे अधिक होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में किस दर्रे को श्रीनगर और जम्मू को जोड़ने वाले गेटवे के नाम से जाना जाता है? ओके, लानकला दर्रा, चांगला दर्रा, बनिहाल दर्रा, अग्निला पास। ओके, ला पास। चलिए सो देखिए, following passes known as the gateway connecting Jammu and Srinagar. Jammu और श्रीनगर को जोड़ने वाला कौन सा गेटवे है? करेक्ट आंसर इसका याद रखो बनिहाल। आपने सुना भी होगा न्यूज़ में, बनिहाल। अगला क्वेश्चन है, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? एक आपने सुना होगा चांदीपुर और एक आपने सुन लिया बांदीपुर। तो बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? Where is the Bandipur national park located? Karnataka, Kerala, Gujarat, Sikkim. Okay, correct answer देखिए बांदीपुर कहाँ पर है? कर्नाटक में है बांदीपुर। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे ऊंचाई पर स्थित रेलवे स्टेशन किस राज्य में है? उत, है ना, <clears throat> पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर, सिक्किम।
तो सबसे करेक्ट आंसर इसका क्या है? पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल जो है वो सबसे ज़्यादा ऊंचाई पर स्थित जो है, सबसे ज़्यादा ऊंचाई पर स्थित जो है रेलवे स्टेशन पश्चिम बंगाल में है। ओके, चलिए अगला देखिए, दुनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री का नाम बताइए। दुनिया की पहली महिला महिला प्रधानमंत्री श्रीलंका की सिरीमावो भंडारनायके थी। ओके, करेक्ट आंसर क्या है? सिरीमावो भंडारनायके। तो चलिए दोस्तों, ये जो है आज की क्लास यहीं पर एंड करते हैं। आज आपने देखा स्टैटिक जीके केवीएस का CRENT AFFAIRS का, इसकी तैयारी करिए और इसके बाद हम लोग मिलेंगे फिर अगली क्लासेस में, इसका सेकेंड पार्ट हम लेकर के आएंगे। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।